हेलो फैमिली, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। और ये 2022 की जो बुरी यादें रही हैं cryptocurrency को लेके, उसको भुलाकर 2023 के अंदर आप एक्साइटेड होंगे कि शायद कुछ अच्छा हो। लेकिन यहाँ पर 2022 जाते जाते भी थोड़ा सा परेशान कर रहा है। और क्यों हो रहा है ये सब, थोड़ा सा पैनिक हमें देखने को मिल रहा है। और ये 5-6 फैक्टर जो इस टाइम पे थोड़ा सा दबाव डाल रहे हैं cryptocurrency मार्केट पे, वो आपको जानना ज़रूरी है। लेकिन यहाँ पर इससे परेशान होने की, घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि बिटकॉइन की बात करें, यहाँ पे इतनी मोमेंटम नहीं दिखा रहा है और इतना इसके अंदर अभी पैनिक नहीं है। लेकिन ये चीज़ें आपको समझ में आनी चाहिए ताकि आप डिसाइड कर सकें कि मुझे शॉर्ट टर्म में ट्रेड कैसे करना है। 2023 के अंदर कौन से कॉइन अच्छा कर सकते हैं, 2023 की प्रिडिक्शन आने वाली वीडियोस के अंदर हम कवर करेंगे। लेकिन यहाँ पे टेम्परेरी क्या लगता है बिटकॉइन का 2023 के अंदर कैसे मोमेंटम शुरुआत हो सकती है, उसको समझने की कोशिश करेंगे। और बिटकॉइन फिर भी थोड़ा स्टेबल है, ऑल्ट कॉइन्स क्यों इतने थोड़े से यहाँ पे पैनिक के अंदर दिख रहे हैं, उसको भी समझाने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के अंदर। तो बने रहिए हमारे साथ में। <clears throat> दोस्तों, 4-5 फैक्टर हैं जो इस टाइम पे परेशान कर रहे हैं और उसमें से एक आपने पहले ही सुन लिया होगा, ग्रे स्केल को लेके आह बहुत मार्केट के अंदर न्यूज़ है कि उनके पास में 6 लाख, सवा छः लाख बिटकॉइन है, जिसमें से वो 20% जो कि लगभग सवा लाख बिटकॉइन, सवा लाख बिटकॉइन को छोटा मोटा अमाउंट नहीं है, अगर आता है मार्केट में सेल होने के लिए तो थोड़ा सा प्रेशर हो सकता है। लेकिन इससे ये नहीं है कि पाँच दस हज़ार डॉलर टूट जाएगा या दस हज़ार डॉलर पे आ जाएगा, क्योंकि मार्केट इतनी बड़ी हो चुकी है, यहाँ पे चीज़ों को एडजस्ट कर लेती है। लेकिन हम बात कर रहे हैं 2-3 बिलियन डॉलर की आज के रेट के हिसाब से भी, जो कि छोटा मोटा अमाउंट नहीं होता है। पहले उसको समझ लीजिए कि ग्रे स्केल जो स्केल है उसको लेके चल क्या रहा है। ग्रे स्केल का जो GBTC ट्रस्ट है, जिसके अंदर, जिसके थ्रू बिटकॉइन के अंदर लोग पैसा लगाते हैं, कंपनीज पैसा लगाती हैं, उनका कहना है कि अगर इसको ETF में जल्दी कन्वर्ट या ETF का अप्रूवल नहीं मिलता है तो हो सकता है उनके साथ में परेशानी हो और फिर जाके उनको जिन जो इनके शेयर्स जो होल्ड करते हैं उनको से वो शेयर 20% बाय बैक करें और उनको उसके लिए 20% अपने जो होल्डिंग है बिटकॉइन की सवा छः लाख के आसपास, उसमें से 20% सेल करना पड़े। अगर वो सेल करते हैं तो लगभग सवा लाख बिटकॉइन के आसपास मार्केट के अंदर आते हैं। अगर वो आते हैं तो मार्केट के अंदर एक प्रेशर बनता है। इसकी वजह से एक टेम्परेरी यहाँ पे हमें प्रेशर देखने को मिल रहा है। लेकिन आप ये समझिएगा, सवा लाख की बात हो रही है। कई लोग बोल रहे हैं कि जी भी जो है ग्रे स्केल ही डिफ़ॉल्ट कर जाएगा, चीज़ें ख़राब हो जाएंगी और यहाँ पे सवा छः लाख अगर बिटकॉइन मार्केट के अंदर आएंगे तो यहाँ पे बहुत बुरा होने वाला है। सिचुएशन उनके साथ जो है टफ चल रही है, लेकिन ऐसा नहीं है कि सारी चीज़ें ऐसी ही हो जाती हैं। तो वो वेट कर रहे हैं, उनके पास में ये, उनका ये कहना है कि लास्ट में अगर कोई ऑप्शन नहीं बचता है तो हमारे पास में ये हमें करना पड़ेगा। तो कब करेंगे तब करेंगे, लेकिन इसके लिए हमें परेशान यहाँ नहीं होना चाहिए। और लेकिन ये चीज़ें आपको समझ में आनी चाहिए कि अगर ऐसा होगा तो मार्केट के अंदर एक प्रेशर देखने को मिल सकता है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात और जिसकी वजह से ग्लोबल मार्केट के अंदर थोड़ा सा प्रेशर देखने को मिल रहा है वो है कोविड। कोरोना की वजह से भी सुनने में आ रहा है कि ग्लोबल मार्केट के ऊपर प्रेशर बन रहा है कि एक नई वेव आ सकती है। तो सबसे पहले कोविड की तो मैं बाद में बात करूंगा, लेकिन आप सबसे रिक्वेस्ट है थोड़ा सा प्रिकॉशंस लेके जो है लेनी शुरू कर दीजिए, क्योंकि आपकी ज़िंदगी से बढ़कर आपके परिवार के लिए, आपके रिश्तेदारों के लिए कुछ नहीं है। तो कृपया करके, हम तो भुक्त भोग ही रहे हैं, हमने जो है बहुत बुरा फेस देखा है कोविड का, हमने अपने परिवार के कुछ मेंबर्स भी खोए हैं, तो शायद हमसे ज़्यादा बेटर तरीके से कोई नहीं फील कर सकता। तो हम चाहते हैं आप भी हमारा परिवार हो, तो कृपया करके सेफ रहिए, प्रिकॉशंस लीजिए और जहां जाने जाने की ज़रूरत ना पड़े तो कृपया मत जाइए। मास्क और पूरे जो प्रोटोकॉल है उसको आप फॉलो कीजिए। यहाँ पे कोविड को लेके चाइना में हम सबको पता है बहुत सारे एक्सप्लोजन सा हो गया है जो है उसका कोविड का, और ये कह रहे हैं कि इंडिया के अंदर भी अब प्रिकॉशंस लेने शुरू हो गए हैं, गवर्नमेंट थोड़ी एक्टिव हो गई है और यहाँ पर इस चीज़ का भी पैनिक होता दिख रहा है। और इसी की वजह से ग्लोबल मार्केट के अंदर कि भैया दोबारा से लॉकडाउन ना लग जाए, तो एक प्रेशर cryptocurrency मार्केट के अलावा जो ग्लोबल ट्रेडिशनल मार्केट है, स्टॉक मार्केट है, उसके ऊपर देखने को मिल रहा है और उसकी वजह से भी यहाँ पे प्रेशर दिख रहा है। एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ है इंटरेस्ट रेट हाइक जो लगातार, और जो हमें पता है फेड का ये कहना है हम स्लो डाउन तो करेंगे लेकिन इंटरेस्ट रेट को रोकेंगे नहीं, जो हाइक करने के लिए जो सारी चीज़ें जो बीएसपी जो बेसिक्स पॉइंट वो बढ़ा बढ़ाते रहते हैं, तो उसको हम स्लो डाउन तो कर सकते हैं लेकिन यहाँ पर हम उसको ख़त्म नहीं करेंगे, शायद 2023 के अंदर भी वो कंटिन्यू रहे। और इसी चीज़ को अंडरस्टैंड करते हुए जो स्टॉक मार्केट है वो भी थोड़ा सा यहाँ पे प्रेशर के अंदर है और उसी का इम्पैक्ट जो है हीट वेव जो है आप कह लीजिए cryptocurrency मार्केट पे भी देखने को मिल रही है। शॉर्ट टर्म की बात कर रहा हूँ, ये दो चार छः महीने के लिए हो सकती है, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ कि आने वाले टाइम के अंदर जिस रेट के आसपास हम हैं, हमने बॉटम देख लिया है या बॉटम के आसपास हैं, इस चीज़ को आपको समझना पड़ेगा। तो अपॉर्चुनिटीज़ को ढूंढिए, मौका मिले अगर यहाँ से डिप भी करता है, मौका मिले तो आप इस अपॉर्चुनिटी का फ़ायदा उठाइएगा। लगातार जो हैक की न्यूज़ आ रही है, लगातार हर दूसरे दिन कोई हैक निकल के आता है, किसी को हैक हो गया।
उसकी वजह से भी प्रेशर बना हुआ है। एक और जो इम्पोर्टेंट बात है और वो आप सब हम समझ सकते हैं, एफ टी एक्स के कांड के बाद में लोगों का कॉन्फिडेंस लूज हुआ और Exchanges से विड्रॉल यहाँ पे हो रहे हैं, और तो कॉन्फिडेंस ना आना, cryptocurrency के ऊपर ट्रेडिंग ना करना, वो भी एक प्रेशर cryptocurrency मार्केट पे डाल रहा है। लेकिन इन सबसे परे जो सबसे इंपॉर्टेंट है, जिसकी वजह से हमें cryptocurrency मार्केट के अंदर एक वॉल्यूम नहीं दिख रहा है, वो है कि क्रिसमस के आसपास यूरोपियन कंट्रीज़ की बात करें या आप कह लीजिए अमेरिकन कंट्रीज़, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा या साउथ अमेरिका की बात करते हैं, उनके अंदर जो है हॉलीडेज़ का माहौल रहता है और यहाँ पर वो जो है इस चीज़ को सेलिब्रेट करने के लिए ज़्यादा फोकस करते हैं, ना कि ट्रेडिंग करने के लिए। और उसकी वजह से भी हमें वॉल्यूम भी नहीं दिख रहा है और ज़्यादा मोमेंटम cryptocurrency मार्केट के अंदर आती भी नहीं दिख रही है। लेकिन कल जब यूएसए की मार्केट खुली थी उसके बाद हमें थोड़ा सा प्रेशर देखने को मिला। उसका एक रीज़न और है जो आपको यहाँ पे समझना चाहिए, जो कि एक बिटकॉइन माइनर्स को लेके निकल के आ रहा है कि बिटकॉइन माइनर्स जो हैं उनके साथ में कंसर्न क्या आ रहा है, जिस रेट पे बिटकॉइन का प्राइस चल रहा है यहाँ पर उनको इलेक्ट्रिसिटी जो उनकी खर्च हो रही है वो भी नहीं निकल रही है। पूरी प्रोडक्शन कॉस्ट के अंदर इलेक्ट्रिसिटी, मैन पावर, रेंट, पता नहीं 36 चीज़ें और होती हैं, तो एक प्रोडक्शन कॉस्ट बनती है जो कि आती है लगभग बीस इक्कीस हज़ार डॉलर, जैसा कि हमें आइडिया है। यहाँ पर अभी फ़िलहाल जो है इलेक्ट्रिसिटी कॉस्ट निकल रही है, प्रोडक्शन, रेंट और इन सब चीज़ों की। तो ये जो खतरा बना हुआ है कि बिटकॉइन माइनर जो है लगातार जो भी बना रहे होंगे वो भी सेल कर रहे होंगे, क्योंकि उन्हें भैया घर चलाना है, एक तरह से अपनी जो है माइनिंग फर्म को चलाना है, तो उनको सेल करना पड़ रहा है, तो वो होल्ड नहीं कर पा रहे हैं इस वजह से। और इसका भी एक पैनिक यहाँ पे मार्केट के अंदर देखने को मिल रहा है। Panic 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 panic, बड़े परेशान हो जाते होंगे आप हर बार ये सोच के कि पैनिक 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 ही चल रहा है। लेकिन यहाँ पे ये सारी चीज़ें आपको समझनी तो पड़ेंगी ना कि शॉर्ट टर्म में चल क्या रहा है और हमें क्या यहाँ पे इस चीज़ को लेके करना चाहिए। इंटरेस्टिंग बात क्या है कि बिटकॉइन यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि थम सा गया है और आपको बता दिया मैंने वॉल्यूम ज़्यादा नहीं है तो थम थमा सा लग रहा है। और अभी भी यहाँ पे लगभग सोलह हज़ार छः सौ, सात सौ, आठ सौ बस इसी के आसपास चल रहा है। लेकिन यहाँ पर अभी सत्रह हज़ार डॉलर को बार बार ये हिट करने की कोशिश कर रहा है, लेकिन ये यहाँ पे रेजिस्टेंस क्यों मिल रहा है, इसको आपको समझना ज़रूरी है। <clears throat> और इसको समझने के लिए आपको देखना पड़ेगा बिटकॉइन का चार्ट। बिटकॉइन के चार्ट के अंदर अगर आप देखोगे, जब इंटरेस्ट रेट हाइक की बात हुई थी या इंटरेस्ट रेट कम निकल के आया था, इन्फ्लेशन का डाटा भी कम निकल के आया था, तो आपने देखा होगा कि ये साढ़े अट्ठारह हज़ार डॉलर तक गया था, लेकिन वहाँ क्लोज नहीं कर पाया और अट्ठारह हज़ार डॉलर के नीचे आके इसने क्लोज किया। उसका एक इंपॉर्टेंट टेक्निकल फैक्टर था, वो था जो 50 जो डेली मूविंग एवरेज है, जो एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस और सपोर्ट का काम करता है, वो इसको रेजिस्टेंस मिला और वो अब नीचे नीचे, वो भी हर दिन चेंज होता रहता है। डेली मूविंग एवरेज की बात करते हैं 50, तो अभी की बात करते हैं वो सत्रह हज़ार डॉलर के आसपास है और अब तो सत्रह हज़ार सोलह हज़ार आठ सौ डॉलर है। तो आप कह लीजिए सत्रह हज़ार से सोलह हज़ार आठ सौ डॉलर, क्योंकि 21 डेली मूविंग एवरेज भी वो जो है वो भी एक इम्पोर्टेंट रेजिस्टेंस है। तो ये जोन आ रहा है, इसको इससे पार जाना इतना इजी नहीं है। अगर इससे पार जाता है तो समझिएगा कि आने वाले टाइम के अंदर हमें एक ब्रेकआउट देखने को मिल सकता है। लेकिन ये हमेशा लगातार आप देखोगे, ये ग्रीन लाइन आपको जो दिख रही है वो एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस का काम करती है, सपोर्ट का काम करती है। तो यहाँ पे हमें देखना है कि आने वाले 2023 के अंदर क्या इसके ऊपर क्लोज कर पाता है कि नहीं। अगर कर पाता है तो आप समझिएगा कि एक यहाँ से हमें पंप देखने को मिल सकता है, नहीं तो हो सकता है जिस हिसाब से पिछले हफ्ते भर से चार पाँच दो सौ चार सौ डॉलर की वेरिएशन है वही हमें देखने को मिले और आने वाले इस साल के अंदर, अगले साल के अंदर हो सकता है कुछ अच्छा मोमेंटम देखने को मिले। अगला साल, वाह, चार पाँच दिन ही रह गए हैं तो ऐसा लगता है कि भैया अगला साल, चार पाँच दिन भी कहाँ रह गए हैं, चार दिन ही रह गए हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पे अगर मैं सपोर्ट की बात करता हूँ इमीडिएट, तो ये निकल के आती है सोलह हज़ार सौ डॉलर और फिर निकल के आती है आज के लिए पंद्रह हज़ार आठ सौ और फिर पंद्रह हज़ार तीन सौ डॉलर। ये तीन सपोर्ट है और रेजिस्टेंस आपको पता है कि अगर सत्रह हज़ार डॉलर के बाद बाहर जाता है तो अगला इसका टारगेट अट्ठारह हज़ार दो सौ तीन सौ डॉलर हो सकता है। अब यहाँ पे बहुत सारे लोग हमसे पूछना चाहते हैं और ये बात हमने हफ्ते भर पहले भी शेयर की थी, I don't know कितनों ने ऑब्जर्व किया है कितनों ने नहीं किया। बिटकॉइन की बात करें, बिटकॉइन तो यहाँ स्टेबल है, लेकिन जो ऑल्ट कॉइन्स हैं वो भी थोड़ा सा स्टेबल हैं या थोड़ा नीचे गिर रहे हैं। अगर आप देखोगे, ऑब्जर्व करोगे, उसका एक रीज़न मैं आपको बताता हूँ, वो है बिटकॉइन की डोमिनेंस का चार्ट। बिटकॉइन की डोमिनेंस के चार्ट को अगर आप ऑब्जर्व करते हो तो आपको एक फेयर आइडिया लगता है। और जैसा हमने आपको बताया था, 200 डेली मूविंग एवरेज जो है इसके लिए एक सपोर्ट का काम कर रहा है, उसके ऊपर ही क्लोज करने में कामयाब हुआ और लगभग 42% इस टाइम पे बिटकॉइन की डोमिनेंस चल रही है। अब ये बिटकॉइन की डोमिनेंस क्या होती है मैं आपको बता दूं। जितने भी सारे ऑल्ट कॉइन्स हैं उनकी मार्केट कैप, जो भी उनका टोटल मार्केट कैप है उसको क्लब करते हैं, ठीक है, उसमें से अगर देखते हैं तो 42% शेयर जो है बिटकॉइन का है, तो यहाँ पे उसको बिटकॉइन की डोमिनेंस बोला जाता है। तो इसके ऊपर ये कंटिन्यू कर रहा है, 42 के आसपास चल रहा है। अगर ये यहाँ पर टिका रहता है 41 डॉलर से ऊपर, तो बिटकॉइन के अंदर भी एक पंप देखने को मिल सकता है जो इसको 44% तक ले जा सकती है। अगर यहाँ पे 44% या ऊपर जाती है तो इसका भी एक इंडिकेशन है कि ऑल्ट कॉइन्स के अंदर या तो हमें उतनी बढ़त नहीं देखने को मिलेगी जितनी बिटकॉइन के अंदर देखने को मिल रही है, या यहाँ पर बिटकॉइन जो ऑल्ट कॉइन्स है वो थोड़े टूटते दिख सकते हैं। तो इस चीज़ को भी आपको ऑब्जर्व करना है और ये भी एक इंपॉर्टेंट फैक्टर बिटकॉइन की डोमिनेंस के चार्ट के अंदर हमें रिफ्लेक्ट होती है।
थोड़ा ऑफ ट्रैक तो नहीं है, लेकिन हाँ इंडियन कंपनीज को भी बिटकॉइन का सहारा लेने की ज़रूरत पड़ रही है। और आपको बता दूं, जोमेटो बिटकॉइन के बारे में काफ़ी बार हमने सुना है कि उन्होंने बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे लगातार बोली हैं या कभी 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 हमने ट्वीट पे कम जो है उनका कमेंट करते देखा है। अब एक इंटरेस्टिंग ट्वीट और निकल के आया, नोटिफिकेशन हमें मिली थी कि उन्होंने डिस्काउंट को बताने के लिए अपने तो कंपेयर कर दिया बिटकॉइन के साथ में, यानी कि दो सौ रुपये अगर आपको डिस्काउंट मिलता है जोमेटो की तरफ से, जैसा आपको स्क्रीन में दिख रहा है, तो आप एक तरह से zero point zero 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 one four five, तो एक तरह से बिटकॉइन या cryptocurrency के यूज़र है उनको टारगेट करने की कोशिश की है कि भैया दो सौ रुपये मतलब zero point zero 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 one four five. तो ये आप समझ सकते हो कि इनको भी इंडियन कंपनीज़ के पास में शायद रेगुलेशंस की कमी है, जो इस वजह से वो एक्सेप्टेंस नहीं कर पा रही हैं या ओपनली अडॉप्ट नहीं कर पा रही हैं। अगर रेगुलेशंस आ जाएं या प्रॉपर टैक्सेशन हो, तरीके से हो, तो आने वाले टाइम के अंदर इंडियन कंपनीज़ के अंदर भी आपको बिटकॉइन cryptocurrency का चलन देखने को मिल सकता है। बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ थी, मुझे लगा ये भी आपके साथ में शेयर करना चाहिए। दोस्तों, बहुत सारे लोग हमसे Shiba Inu और Doge coin को लेके भी पूछते हैं, तो हमें लगा इसकी वीडियो के अंदर इसको भी ऐड कर देना चाहिए। Shiba Inu और Doge के प्राइस के बारे में तो मैं आपको बाद में बताऊंगा ही, लेकिन अगर ग्लोबली सर्च की बात करें तो इसके अंदर भी लगातार जो है रेस दिखती है मीम दोनों कॉइन्स के अंदर। बिटकॉइन के बाद जो सबसे ज़्यादा सर्च कॉइन है वो Shiba Inu और Doge ही है। यहाँ पर यूएसए के अंदर सबसे ज़्यादा सर्च जो हो रही है बिटकॉइन के बाद वो Shiba Inu के अंदर है और उसके बाद doge coin के अंदर है। लेकिन अगर ग्लोबली देखते हैं तो Doge coin के अंदर ज़्यादा सर्च दिखती है और Shiba Inu के अंदर उससे थोड़ा सा कम। और वही चीज़ अगर कंपेयर करें, Shiba Inu के अंदर अच्छी डेवलपमेंट हो रही है, उसके बारे में भी मैं आपको अभी अपडेट करता हूँ। लेकिन अगर बात करें दूसरे कॉइन से और जो बड़े-बड़े नाम हैं cryptocurrency के अंदर, उनसे ज़्यादा बेटर परफॉर्म किया है अगर देखते हैं Doge coin ने, यानी कि जितने दूसरे ऑल्ट कॉइन्स गिरे हैं, बड़े-बड़े कॉइन्स गिरे हैं, यानी कि उनसे कम ये गिरा है। और यहाँ पर आप बात करो तो अगर हम ओवरऑल कंपेयर करते हैं Polkadot, Solana, Uniswap, Avalanche जो कि 80 से नब्बे नब्बे परसेंट तक गिरे हुए हैं, ये इतना नहीं गिरा है, उनसे ज़्यादा इसने अच्छा बेटर परफॉर्म किया है। तो कहीं ना कहीं Doge coin जो लोग होल्ड करते हैं उनको एक ज़्यादा एक्सपेक्टेशन, एक होप लगती है। लेकिन यहाँ पर Shiba Inu की बात करें, उसके अंदर भी लगातार डेवलपमेंट चल रही है, लेकिन Shiba Inu को कंपेयर करते हैं ना तो उसके अंदर Doge coin ने ज़्यादा जो है बेटर परफॉर्म किया और यहाँ पर ये चीज़ हमें देखने को मिलती है। और Doge coin की मार्केट कैप की बात करते हैं वो 10 बिलियन है और उसकी रैंक जो है एट्थ आती है। और यहाँ पर Shiba Inu की बात करें सेवनटीन्थ रैंक है, लगभग उसके आधा इसका मार्केट कैप यहाँ पे हमें देखने को मिलता है। लेकिन Shiba Inu भी यहाँ पर दोनों कॉइन्स के प्राइसली के हिसाब से तो मैं एनालाइज करूँगा ही, लेकिन यहाँ पर अगर आप Meme coin होल्ड करते हो तो ये दो कॉइन आपको एक होप देते हैं कि आने वाले टाइम के अंदर एक रिटर्न दे सकें। जहां पर बात करते हैं Doge coin को लेके इलॉन मस्क के ट्वीट आते हैं तो 5-10% ऊपर नीचे होता दिखता है। वहीं पर Shiba Inu के अंदर जो है काफ़ी डेवलपमेंट हो रही हैं। क्या Shibarium की बात करें, अब जो अपकमिंग इथीरियम लेयर 2 स्केलिंग की यहाँ पे बात हो रही है, उससे एक एक्सपेक्टेशन बढ़ जाती है आने वाले टाइम के अंदर हमें बिट जो Shiba Inu के अंदर अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिले। और यहाँ पर ये बिटकॉइन और Shiba Inu की बात करते हैं तो दोनों के अंदर बिटकॉइन के साथ में प्रेशर देखने को मिल रहा है। लेकिन यहाँ पर जो हमें कंसर्निंग बात लगती है, ये 200 जो मूविंग एवरेज है ना, ये जो आपको ऑरेंज लाइन दिख रही है उसके नीचे ये क्लोज कर रहा है। अगर ये इसके नीचे क्लोज कर पाता है तो हो सकता है ये जो लेवल है ना 0.075 वो इसके लिए एक रेजिस्टेंस का काम करे कुछ टाइम के लिए। और अगर यहाँ इसके ऊपर क्लोज कर पाता है एक दो दिन के अंदर तो फिर आने वाले टाइम के अंदर एक ब्रेकआउट लगता दिख सकता है जो उसको ले जा सकता है 0.08 डॉलर से लेके 0.09 डॉलर्स तक। ध्यान आपको रखना है, ये इंपॉर्टेंट अब इसके लिए एक रेजिस्टेंस का काम है। उम्मीद कीजिए कि जल्दी से यहाँ से रिकवरी हो जाए, नहीं तो हो सकता है कुछ टाइम के लिए यहीं पे ये हमें भटकता दिखे या थोड़ा और नीचे आता दिखे। तो ये चीज़ को आपने ऑब्जर्व करना है Doge coin के अंदर। और वहीं बात करते हैं Shiba Inu को लेके, तो लगातार उसके अंदर स्लोली स्टेडली आप देखोगे तो गिरावट ही देखने को मिल रही है। लेकिन अगर ये 800 के आसपास मिलता है, 800 मतलब 0.000008 बोल रहा हूँ मैं, 800 बोल रहा हूँ, तो अगर इसके ऊपर यहीं पे अगर आपको मौका मिलता है और जिस हिसाब से चीज़ें लग रही हैं डेवलपमेंट आने वाले टाइम के अंदर देखने को मिल सकती है, तो और ये ज़ीरो और ये 825 के ऊपर जाता है तो यहाँ पे एक ब्रेकआउट लगता दिख सकता है जो इसको ले जा सकता है 900 और फिर 1000 फिर 1100 तक इसके अंदर पोटेंशियल है। लेकिन बात हो रही है बिटकॉइन की और बात हो रही है इस टाइम पे मार्केट डेड है, आपको भी लगता है, और ये चीज़ पहली बार नहीं हो रही है। अगर आप चार्ट देखते हो 2015 के अंदर जब ये फेज़ आया था ना, बिटकॉइन अपने बॉटम के आसपास था। मेन मीडिया हो या Crypto यूज़र हो, उसके लिए भी बिटकॉइन और cryptocurrency मार्केट डेड थी। उसको लगाई चार्ट में भी आपको दिख रहा है ना, डेड है। 2018 में भी यही फेज देखने को मिला, मार्केट डेड है, बिटकॉइन डेड है। और अभी भी 2022 के अंदर भी यही देखने को मिल रहा है कि बिटकॉइन डेड है। और ये फेज काटना सबसे ज़्यादा टफ, सबसे ज़्यादा मुश्किल होता है। लेकिन यहाँ पे आपको ये रियलाइज़ होना चाहिए और आपको ये चीज़ें समझनी चाहिए कि cryptocurrency मार्केट हो या स्टॉक मार्केट हो, जब भी ठंडी होती है ना, एक रिकवरी ज़रूर देखने को मिलती है। बस यहाँ पे आपको पेशेंस दिखाने की ज़रूरत है और ग्लोबल सिचुएशन क्या किस हिसाब से है या ओवरऑल सिचुएशन cryptocurrency के अंदर किस हिसाब से है, उसको आप समझोगे और अगर आपको विश्वास है cryptocurrency पे, खासकर बिटकॉइन पे, तो शायद आप यहाँ पे एक कॉन्फिडेंस फील करो और फ्यूचर देख सको। फ्यूचर किसी ने नहीं देखा, समझ के चलो बिटकॉइन cryptocurrency ज़ीरो हो जाएगी और इन्वेस्टमेंट उस हिसाब से करो। लेकिन हमारा काम था आपके साथ में चीज़ों को शेयर करना, आपको अच्छे से समझाना। उम्मीद करता हूँ हमने इस चीज़ को अच्छे से किया। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी, काम की लगी होगी। वीडियो पसंद आई है तो लाइक ज़रूर करके जाइएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और ट्विटर Telegram को भी फॉलो कर लीजिए। लेकिन ध्यान रखिए, बहुत सारे स्कैमर हमारे नाम से स्कैम करने की कोशिश कर रहे हैं, उससे आप तभी बच पाओगे जब नीचे डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है उसी से आप हमें फॉलो करोगे। अभी के लिए विदा करता अभी, अभी के लिए विदा लेता हूँ। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, कमाते रहिए। आपका दोस्त पंकज, थैंक यू, नमस्कार, धन्यवाद।